नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है। और आज बात करने जा रहे हैं अपन चुनाव के बारे में, जो आज सातवां चरण था और अंतिम चरण था और चार जून को रिजल्ट आने वाला है, लेकिन उससे पहले लगभग एग्जिट पोल आ चुके हैं। किसकी सरकार बनने जा रही है, किस सरकार को कितनी सीटें मिल रही है, क्या राजस्थान में अब की बार फिर बीजेपी की हैट्रिक लगेगी, तमाम इन चीज़ों में बात करते हैं। और जो एग्जिट पोल होते हैं वो होते क्या हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़े तो आप सभी साथियों से निवेदन है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो विजिट पहली बार कर रहे हो तो परिवार का सदस्य बनने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे अगर कोई भी इन्विटेशन होगा तो आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, आप तक पहुंच जाएगा। तो बात करते हैं एग्जिट पोल होते क्या हैं, क्या ये सत्य होते हैं क्या जो आए हैं कि जिसकी सरकार बनी, तो ये हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट सत्य नहीं होते हैं, लेकिन लगभग पता चल जाता है कि हाँ इतने सत्यता होती है। ये उसी प्रकार से सही है जितनी अपने कट ऑफ निकाली जाती है। कट ऑफ पेपर दे के आते हैं फिर उसी के आसपास रहती है। कभी कभार कट ऑफ गलत साबित हो जाती है क्योंकि अपन उनको क्वेश्चन गलत बता देते हैं। उसी प्रकार से ये एग्जिट पोल एग्जिट पोल होते हैं जब अपन मतदान करके बाहर आते हैं तब जो न्यूज़ एजेंसियाँ हैं वो सर्वे करती है, हर से पूछती है कि आपने किस हिसाब से वोट दिया है, क्या दिया है, तो उनके डेटा तैयार करते हैं। और एक जगह ही नहीं करती है, हर विधानसभा सीट में लगभग हर जगह सर्वे करती है। तो वो आज आ चुका है, उससे स्थिति लगभग क्लियर हो चुकी है कि किसकी सरकार बनने जा रही है। राजस्थान में भी क्या हो रहा है, तो राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में लगातार दो बार पच्चीस ही पच्चीस सीटें लोकसभा सीटें बीजेपी ने जीती थी, लेकिन अब की बार जो है बीजेपी को थोड़ा बहुत नुकसान हो रहा है। सुनने में भी ये आ रहा था कि पच्चीस ही पच्चीस तो नहीं जीतेगी क्योंकि अपन राजस्थान के वासी हैं, इसलिए अपन को लगभग पता भी था। तो लगभग यहाँ पे अठारह से बीस बीस सीटें आसपास बीजेपी को मिल जाएगी। पाँच सीटें कौन सी हैं लगभग, तो एक तो बाड़मेर की है, एक नागौर की है, एक दौसा की है, एक झुंझुनू की है, एक सीकर की भी है और एक दो सीटें और भी हैं जिन पे पेच फंस सकता है बीजेपी वर्सेस कांग्रेस के मध्य। बात करते हैं भारत के अंदर, तो भारत के अंदर किन न्यूज़ एजेंसियों ने कितनी सीटें दी है उसके बारे में बात करते हैं। वैसे मोटा मोटा बात की जाए तो लगभग जो बीजेपी का 400 पार का नारा था, 400 पार तो नहीं जाएगी, लेकिन मोदी सरकार तीसरी बार फिर प्रधानमंत्री बन जाएंगे आराम से, उसमें कोई रोक टोक नहीं है। पिछली बार केवल बीजेपी की 300 सीटें थी, तो 300 ही 300 सीटें अब की बार भी बरकरार है। जो एनडीए गठबंधन है उसको कुल मिला के लगभग साढ़े तीन सौ प्लस सीटें दे रहा है जो भी न्यूज़ एजेंसी है। उसके अंदर बात करते हैं अपन, दैनिक भास्कर है, दैनिक भास्कर ने सर्वे करवाया था एग्जिट पोल, उसने दो सौ इक्यासी से लेके इंडिया गठ वो एनडीए गठबंधन है उसको दो सौ इक्यासी से लेके तीन सौ दस तो दे रहा है, किसको, जो एनडीए गठबंधन है उसको 350 तक। और जो इंडिया है, इंडिया गठबंधन, उसमें महागठबंधन था, वो था बीजे, वो कांग्रेस था, आप थी, ये सभी मिलके ममता बनर्जी थे, सपा में था, सब मिलके बिहार में रही है, तो उनको 145 से 201 तक मिल रही है। और जो अन्य हैं उनको 33 से उनचास तक मिल रही है। फिर दूसरी एजेंसी है न्यू इंडिया न्यूज़, वो तीन सौ इकहत्तर दे रही है बीजेपी को।
इंडिया गठबंधन है उसको 125 और जो अदर है एक तक दे रही है। फिर है जन की बात न्यूज़ एजेंसी है, वो तीन सौ बासठ से लेकर तीन सौ बानवे तक दे रही है। किसको? एनडीए मोदी सरकार को सबसे ज़्यादा ये बता रही है। और एक सौ इकतालीस से एक सौ इकसठ तक दे रही है इंडिया गठबंधन को, और 10 से 20 तक दे रही है अपने अदर से उनको। फिर है एक न्यूज़ नेशन, न्यूज़ नेशन तीन सौ बयालीस से तीन सौ अठहत्तर तक इंडिया को दे रही, मतलब एनडीए गठबंधन है उसको दे रही है। एक सौ तिरपन से एक सौ सत्तर तक दे रही है इंडिया गठबंधन राहुल गांधी को, और दस वो बीस से पच्चीस तक दे रही है अदर्स को। एक है रिपब्लिक भारत न्यूज़ समाचार ये चैनल है, तीन सौ अड़सठ दे रहा है वो, उसे फिक्स बताइए तीन सौ अड़सठ, एक सौ पच्चीस दे रहा है इंडिया गठबंधन को और पचास दे रहा है अदर्स को। एक है रिपब्लिक टीवी, वो दे रहा है तीन सौ उनसठ एग्जैक्ट, एक सौ चौवन दे रहा है उसको, किसको? इंडिया गठबंधन को, और एक तीस दे रहा है अदर्स को। तो कुल मिला के ये है कि जो बीजेपी सरकार है, मोदी सरकार है, वो वापस तीसरी बार सरकार बनने जा, बनाने जा रही है। तमाम जो विपक्ष ने मुद्दे उठाए थे, बेरोजगारी था, महंगाई था, जॉब का था, वो तमाम मुद्दे शायद इतने नहीं हाई हाई हो पाए। राहुल गांधी ने बहुत हर भाषण में बोला था कि हम साढ़े आठ हज़ार रुपये देंगे, साढ़े आठ हज़ार देंगे, हर गरीब को देंगे साहब, खटाखट खटाखट खटाखट। लेकिन लगता है कि जो भारत के नागरिक थे, भारत भारत के नागरिक वो बड़े जागरूक भी है, उनको हराम या फ्री की कमाई नहीं चाहिए। उनको पता है कि खटाखट खटाखट सिर्फ भाषण में होते हैं, खटाखट खटाखट साढ़े आठ हज़ार रुपये पर मंथ एक परिवार में देना बहुत मुश्किल है। गरीबी हटाओ का नारा कांग्रेस का उन्नीस सौ अस्सी में चला था, उन्नीस सौ अस्सी में भी दिया था उन्होंने, इंदिरा गांधी सरकार बनाई थी हम गरीबी हटाएंगे। फिर दो हज़ार उन्नीस ने राहुल गांधी ने फिर बोला था कि हम बहत्तर हज़ार रुपये पर साल का देंगे, अब के बार एक लाख किया है। वो भी शायद जनता ने नामंजूर कर दिया है कि नहीं साहब, हमें वो नहीं चाहिए, जो राष्ट्र हित में होगा उसको हम चुनेंगे। और शायद यही दिख रहा है कि चार जून को भारतीय जनता पार्टी है, मोदी सरकार है, एक बार फिर भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे और उम्मीद यही करते हैं कि प्रधानमंत्री बनते हैं। अब खैर ये तो फाइनल रिजल्ट नहीं आया अभी तक, ये कट ऑफ है पेपर से पहले की, ओरिजिनल तो जब रिजल्ट आएगा तभी पता चलेगा, लेकिन लगभग स्थिति साफ हो चुकी है इसके अंदर। तो ये था एग्जिट पोल के बारे में। आपकी क्या राय है आप ज़रूर कमेंट करके बताएं, अपने साथ दोस्तों शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज और भी के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।